Hello friends, good morning all of you. आज मैं आप लोगों के लिए सेट नंबर फोर लेके आया हूँ अपने workshop calculation and science का। आप देख रहे होंगे कि ये पेपर 2018 का है और ये पेपर कई सारी ट्रेडों के लिए आया हुआ था। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे workshop calculation and science employability skills, जो मैं मतलब कहने मतलब ये है कि जो भी पेपर है ये carpenter, mason, mechanic, tractor, plumber, sheet metal, gas and electric, मतलब कि वेल्डर के लिए, पेंटर जनरल के लिए, मशीनरी के लिए, वायरमैन, मैकेनिक एग्रीकल्चर के लिए, वेल्डिंग के लिए, फाउंड्री मैन के लिए, मतलब कई सारी ट्रेडों के लिए ये पेपर आया हुआ है। यानी कि एक पेपर यदि वर्कशॉप को हम लगाते हैं तो उससे ये बेनिफिट होता है कि हमें कई सारी ट्रेडों के लिए भी हम अब एक्सपीरियंस हो जाता है कि ये क्वेश्चन इस प्रकार से आ सकता है। तो अब हम बात करेंगे कि अपने जो आज के जो सेट है, सेट नंबर फोर के, और इससे के पहले हम तीन सेट करा चुके हैं और उनकी जो लिंक होगी वो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो हमारा जो सेकंड सेमेस्टर का 2018 का पेपर है वो हम आज कराने वाले हैं। ठीक है, तो ये पेपर बहुत ही ज़्यादा टफ तो नहीं है, बट थोड़ा से सिंपल से मॉडरेट लेवल का है। मतलब कि ये नहीं बोलेंगे वन लाइन में तो नहीं निकलेंगे आंसर, बट आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, science होगी इस पर। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। अब आप जैसा कि देख पा रहे होंगे यहाँ पर, which one of the following is equal to A की पावर एम इंटू ए की पावर एन। जैसा कि आप ये देख पा रहे होंगे कि ये जो क्वेश्चन है इसके कई सारे फॉर्मूले आपको एल्जेब्रिक में मिलते हैं, तो मैं कुछ फॉर्मूले आपको मैं बता देता हूँ। जैसे कि मैंने ऑलरेडी पहले से एक पीडीएफ में लिख रखे हुए हैं। जैसे कि ये देखिए, ये जो हमारी जो पीडीएफ है इसमें कई सारे फॉर्मूले लिख रखे हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर की क्या क्या वैल्यू होगी, जैसे आप देख पा रहे होंगे ए प्लस बी का whole square A square plus two A B plus B square, okay, A minus B का होल स्क्वायर का A square minus two A B B square. तो इस प्रकार से जो भी आपको आपके पास बुक अवेलेबल हो तो आप ये इन चीज़ों को ज़रूर आप पढ़ लें, क्योंकि इनसे क्वेश्चन डायरेक्ट फार्मूला बेसिस से पूछा जाता है। तो मैं आपको एक हिंट और मैंने आपको ट्रिक दी है कि आप आपकी बुक में जाएंगे, अलजेब्रा में को ओपन करेंगे तो ये आपको फॉर्मूले आपको वहाँ मिल जाएंगे और वो वहाँ पर जाके इन फॉर्मूलों को आप पढ़ लेंगे तो डायरेक्ट बेसिस पर एक या दो क्वेश्चन इसे जरूर फंसेंगे। और मैं जो दावा करता हूँ ना, तो मैं हंड्रेड परसेंट दावा करता हूँ, क्योंकि मैं इस चीज़ को मैं देख चुका हूँ, थोड़ा सा एक्सपीरियंस भी हो चुका है, तभी मैं इस चीज़ को बोलता हूँ कि मैं हंड्रेड परसेंट दावा करता हूँ। जो क्वेश्चन भी करा रहा हूँ वो उसके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे, और जो सेट कराऊंगा उस क्वेश्चन के आने भी उस सेट के आने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा रहेंगे। हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। जैसा कि हम देख पा रहे होंगे तो हमारा जो है ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन, ठीक है ना, ये चीज़ लिखी हुई है। तो इसको हम किस प्रकार से लिखेंगे, ए की power m plus n. Okay, तो इसका फर्स्ट का आंसर, सही आंसर क्या होगा, ए। क्या होगा, फर्स्ट का आंसर ए हो जाएगा, ठीक है ना। और अदर ऑप्शंस नहीं होंगे, कंफ्यूजन हो सकता है कि यह मल्टीप्लाई में है क्योंकि A M into A N है, ठीक है ना। तो ये हो सकता है कि हम लोग जल्दबाजी में ए एम एन लगा दें तो ये हमारा रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है ना। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा, ए की power m plus n. Okay, तो इसका फर्स्ट का आंसर क्या होगा, ए। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। तो सेकंड क्या कह रहा है, mechanical equivalent of heat is. जो आपका मैकेनिकल इक्विवेलेंट ऑफ हीट है उसको हिंदी से क्या बोलते हैं, ऊष्मा का यांत्रिक तुल्यांक। क्या बोलते हैं, ऊष्मा का यांत्रिक तुल्यांक। जो उसकी करेक्ट वैल्यू होगी वो क्या होगी, four point two, four point two okay joule प्रति ग्राम सेंटीग्रेड। ओके, तो इसकी ये वैल्यू होगी। तो अब देखिए यहाँ पर आप ऑप्शन देख पा रहे होंगे, आप देखिए ऑप्शन देख पा रहे होंगे यहाँ पर कोई भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है, 4.2 जूल प्रति ग्राम प्रति सेंटीग्रेड। तो हमें क्या करेंगे, यहाँ पर ना किलोग्राम लगा देंगे और यहाँ पर 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे। ओके, तो इसका आंसर, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड का ए, सेकंड का ए आंसर हो जाएगा। ओके, तो फर्स्ट का भी आंसर ए था, सेकंड का भी आंसर आपको क्या हो जाएगा, ए। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो कुछ क्वेश्चन तो देखिए इजी हो जाएंगे, पर कुछ क्वेश्चन में थोड़ा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा क्योंकि science यूज़ हो रही है, और जहाँ पर science यूज़ होती है तो वो आपको रैंडम तो नहीं लगा सकते, आपको थोड़ा कॉन्सेप्ट आना चाहिए कि इसका आंसर यही ही होगा। ठीक है, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। Basic unit of current is, देखिए ये सिंपल क्वेश्चन है, basic unit of current is. अब, अब ये क्वेश्चन तो कोई भी लगा सकता है क्योंकि ये इलेक्ट्रिकल के लिए बेस के लिए क्वेश्चन है। आपको मैकेनिकल बेस में जितने भी ट्रेड्स आती हैं, जैसे कि मैकेनिक मोटर व्हीकल हो गया, डीजल मैकेनिक हो गया, इन सब के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो करंट की जो बेसिक यूनिट क्या होगी, एम्पियर होगी, ठीक है ना। तो थर्ड का जो आंसर होगा वो क्या होगा, सी। थर्ड का आंसर क्या होगा, सी, क्योंकि इसकी बेसिक यूनिट ऑफ करंट क्या हो जाएगी, इसकी एम्पियर हो जाएगी। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की। जैसा कि हम देख पा रहे होंगे यहाँ पर लिखा हुआ है कि find the value of y if three by five minus fifteen by five y और इक्वल टू थ्री बाई फोर। ये आपकी क्वेश्चन है। अब इसमें सिंपल आपको y की वैल्यू निकालनी है, क्या निकालनी है, y की वैल्यू निकालनी है। तो जिस प्रकार से मैंने जो सॉल्व किया है बहुत सिंपल है, बट जो मैंने सॉल्व किया है इसका आंसर अब इस, इस ऑप्शन में नहीं दिया, नहीं दिया गया है। हो सकता है कि पेपर में कभी-कभी कुछ फॉल्ट्स हो जाती हैं, गलती से मिसप्रिंट हो जाता है, क्योंकि ह्यूमन एरर पॉसिबल है, ठीक है। तो find the value of y, देखिए अब हम निकालते हैं find the value of y, हम पूरे एक नया फ्रेश पेज लेंगे हम, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, find the value of y निकालेंगे। ओके, तो क्या लिखा हुआ है, three by five, three by five, okay, minus क्या लिखा हुआ है, fifteen by five y equal to क्या लिखा हुआ है, थ्री बाई फोर। देखिए मैंने फ्रेश, फ्रेश पेज लिया है। अब देखिए क्या करेंगे, इस वैल्यू को हम क्या करेंगे, क्या करेंगे और उसको क्या मॉडिफाई कर लें, तो फाइव थ्री जा कितना, कितना हो जाएगा, यहाँ पर थ्री हो जाएगा, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, और इस वैल्यू को हम यहाँ उठा के ले जाएंगे, तो three by five minus three by four equal to हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा थ्री बाई वाई, ओके ये हो जाएगा। अब इसके क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, twelve minus fifteen upon twenty equal to three by y, okay ये हो जाएगा। तो यहाँ से क्या निकल के आएगा, minus three by twenty equal to three by y. तो वाई की वैल्यू कितनी निकल आएगी, माइनस ट्वेंटी, यानी कि जो हमारी वाई की वैल्यू निकल के आ रही है वो माइनस ट्वेंटी निकल के आ रही है, बट मेरे पास क्या है, ऑप्शन यहाँ नहीं है, ठीक है। तो इसमें क्या है, फोर्थ का जो आंसर है माइनस ट्वेंटी जो निकल के आ रहा है, तो हो सकता है यहाँ पर माइनस ट्वेंटी हो सकता था, ठीक है, क्योंकि ये कुछ मिसप्रिंट लग रहा है। तो फोर्थ का आंसर माइनस ट्वेंटी होगा। हालांकि अपने पास ये इसके क्वेश्चंस में इसका आंसर नहीं दिया गया है, बट इसका क्या होगा, फोर्थ का आंसर माइनस ट्वेंटी होगा। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की। Calculate the resistance in a circuit if the voltage V is 60 volt and the current following through the resistance is 4 ampere. यानी कि क्या है, सिंपल लगाना है, V equal to I R लगाना है। क्या लगाना है, V equal to I R. ये फॉर्मूला जो होता है आपको पता होगा ना, V equal to क्या I R, V for voltage, I for current, R for resistance. आप सिंपल लगा दीजिए, वोल्टेज आपको दिया गया है कितना, 60 इक्वल टू, और करंट आपको दी गई है 4, ठीक है, और रेजिस्टेंस निकालना, आर निकालना है, ठीक है ना। तो पंद्रह चौके साठ, यानी आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 15 ओम, ठीक है ना। तो 15 ओम कहाँ पर दिया गया, फिफ्थ का आंसर क्या होगा, डी। फिफ्थ का आंसर बच्चों क्या हो जाएगा, डी। ओके, देखिए सिंपल क्वेश्चन है, बहुत आराम से करना है, एकदम जल्दीबाजी नहीं दिखानी है। मैंने बहुत सी वीडियो बहुत जल्दबाजी में दिखाए हैं, बट इस QUESTION PAPER को मैं जल्दबाजी में नहीं दिखाना चाहता हूँ। और मेरे वीडियो को यदि आपको पसंद आता है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि प्लीज़, अ, सब्सक्राइब करें, क्योंकि मुझे लाइव क्लासेस कराने के लिए मुझे कुछ सब्सक्राइबर की ज़रूरत है। तो आप सब्सक्राइब करेंगे तो ही मैं लाइव क्लासेस ले सकता हूँ। तो मैं और भी बहुत से अच्छे वीडियोस लाइव क्लासेस में लूँगा। आपका employability skills की मैंने सीरीज़ लगाई थी, चालू की थी, वो भी चल रही है, उसके मैंने 14 सेट करा दिए हैं। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की, यूनिट ऑफ स्ट्रेन। देखिए यूनिट ऑफ स्ट्रेन, देखिए बात करते हैं यूनिट ऑफ स्ट्रेन की, कि सिक्स का आंसर, सिक्स का आंसर क्या होने वाला है बताना है, यूनिट ऑफ स्ट्रेन। चलिए ठीक है, तो यूनिट ऑफ स्ट्रेन को हम दिखाएंगे, डिफाइन करेंगे स्ट्रेन होता क्या है। देखिए कुछ ना कुछ चीज़ें हम लोग को समझनी पड़ेंगी, अदरवाइज डायरेक्ट आंसर लगा के इसका कोई मतलब नहीं है। तो स्ट्रेन क्या होता है, चेंज इन लेंथ। क्या होता है बच्चों, change in length, change in length, ठीक है ना, अपॉन एक्चुअल लेंथ। क्या होता है, अपॉन एक्चुअल लेंथ, ठीक है। तो change in length upon actual length जो होगा, यानी कि डेल्टा एल अपॉन एल, ठीक है ना। अब एल की भी जो आपकी जो यूनिट होगी वो क्या होगी, मीटर में होगी और ये जो एल की यूनिट वो भी मीटर में होगी। तो मीटर अपॉन मीटर क्या हो जाएगा, कट जाएगा, यानी कि क्या वन हो जाएगा। यानी कि जो स्ट्रेन की जो यूनिट होगी वो जो यूनिट लेस होगा, क्या होगा वो स्ट्रेन क्या होगा, यूनिट लेस होगा। अब जब भी कभी स्ट्रेन पूछें क्या होता है, स्ट्रेन को एप्सिलॉन से दिखाते हैं, तो स्ट्रेन इक्वल टू क्या होता है, change in length upon actual length, change in length upon actual length. ये एक्चुअली कैसे दिखाते क्या है, ये देखिए, मान लीजिए कि एक ही आपकी एक लेंथ की एक बार है, ये एल, एल डिस्टेंस इसकी है, मान लीजिए कोई ये रॉड है, मान लीजिए क्या ये रॉड है, ठीक है ना। अब क्या करेंगे उसको हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा से स्ट्रेच करेंगे, यानी कि उसको हम क्या करेंगे, एक स्ट्रेंथ, ये हमारी टेंसाइल स्ट्रेंथ होगी। हम क्या लाएंगे, लोड लगाएंगे, खींचेंगे उसको, तो टेंसाइल लोड लगाएंगे। जब खींचते हैं तो क्या होता है, टेंसाइल होता है। जब ये ऐसे कर, ऐसा साइन होता है तो यानी कंप्रेसिव होता है। तो हम उसे खींचेंगे तो इसकी लंबाई जो होगी क्या होगी, लंबी हो जाएगी। क्या हो जाएगी, लंबी हो जाएगी। तो ये जो इतना जो चेंजमेंट आया ये हमारा क्या होता है, डेल्टा एल। तो delta L upon actual L, delta L upon actual length, length हमारा क्या हो जाएगा, डेल्टा एल माने change in length upon actual length equal to क्या हो जाएगा हमारा, स्ट्रेन हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये होता है हमारा स्ट्रेन। तो ये हमारा क्या होती है, यूनिट लेस, यूनिट लेस होता है। तो सिक्स का आंसर हमारा क्या होगा, नो यूनिट, ठीक है ना, तो क्योंकि इसकी यूनिट है ही नहीं। ओके, तो सिक्स का आंसर क्या होगा, डी। आपको समझ आया बच्चों, स्ट्रेन क्या होता है, change in length upon actual length, ठीक है ना। मैंने आपको डायग्राम बना के भी दिखाया। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। If x is x equal to two and y equal to one, the find the value of x की पावर फोर प्लस वाई की power four minus two into x square into y square. अब देखिए यहीं पर हम इसको वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या करते हैं, हम यहाँ पर वैल्यू रखेंगे, ठीक है ना। तो टू की पावर फोर प्लस वन की power four minus two into two की पावर टू इंटू वन की पावर टू। अब इसको क्या करेंगे, सिंप्लीफाई कर लीजिए। टू की पावर फोर क्या हो जाएगा, ये तो सिक्सटीन हो जाएगा, वन की पावर फोर क्या होगा, वन हो जाएगा, तो सिक्सटीन वन क्या होगा, सेवनटीन हो जाएगा, और ये, ये क्या हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, फोर इंटू क्या होगा, एट हो जाएगा, एट हो जाएगा। तो इसका क्या हो जाएगा, seventeen minus eight equal to, अब देखिए जो भी आंसर आता होगा वो आपका आंसर हो जाएगा। क्या आंसर आएगा, नाइन हो जाएगा। ओके, यहाँ से थोड़ा खिचड़ी पक गई तो मैं बताता हूँ इसका आंसर क्या होगा, नाइन होगा। क्यों? क्योंकि seventeen minus eight equal to क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। यही नाइन, नाइन ही होगा ना बच्चों, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। चलिए, तो सेवन का आंसर क्या होगा, बी। ओके, वेरी गुड। मेरे साथ ऐसे ही बने रहिए क्योंकि इससे टाइम लगेगा, बट आपको मैं आसानी से धीरे धीरे से समझा रहा हूँ, क्योंकि क्वेश्चन देखिए अच्छे हैं और जब क्वेश्चन अच्छे होते हैं तो लगाने का मन भी करता है। और इसमें मैं एक या दो क्वेश्चन आपको भी दूंगा लगाने के लिए। मैं हर बार एक सेट में एक या दो क्वेश्चन देता हूँ, वो थोड़े से टिपिकल ज़रूर होंगे, बट आपको सब जब आप उस पर दिमाग लगाएंगे तो आपको, आपको समझ में आएगा नहीं पेपर इस प्रकार का भी आ सकता है। तो मैं आप लोगों को पेपर इसीलिए इस प्रकार से देना चाहता हूं कि आपको लोग के अंदर ये जो कॉन्फिडेंस है वो बिल्डअप हो, ठीक है ना। और यदि कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो गया तो फिर आपको कोई भी ताकत रोक नहीं सकती है अच्छे मार्क्स लाने के लिए, ठीक है ना। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ की। अब जैसे लिखा हुआ है यहाँ पर, Convert 10 centigrade heat unit C H U into calories. अब देखिए सी एच यू यानी C H U into calories, यानी सी एच यू को किसमें कन्वर्ट करना है, कैलोरी में। यदि हम बता दें आपको कि देखिए अभी हम बताते हैं आपको, ठीक है ना, पूरा फ्रेश पेज बताएंगे आपको। मान लीजिए क्या लिखा हुआ है, वन सेंटीग्रेड, जो वन सेंटीग्रेड है तो four five three point nine zero calorie, ये होता है सी एच यू को कैलोरी में बदलना। क्या बोलते हैं, सी एच यू को कैलोरी में बदलते हैं हम लोग। क्या करते हैं, तो वन सेंटीग्रेड जो होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, four five three point nine zero के। तो टेन सेंटीग्रेड किस कितने बराबर हो जाएगा, यानी कि मल्टीप्लाई टेन कर देंगे, फोर फाइव थ्री नाइन की पॉइंट जीरो कैलोरी। यदि ऐसा आंसर कहीं होगा फोर फाइव थ्री नाइन, इसके समथिंग कुछ होगा फोर फाइव थ्री नाइन कैलोरी, यानी कि फोर फाइव थ्री नाइन कैलोरी। देखते हैं अब कहाँ पर था हमारा क्वेश्चन नंबर एट। ओके, तो देखिए आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर फोर फाइव नाइन थ्री ऐसा कुछ करके था। यहाँ आपको ये, ये नहीं हो सकता है, ये भी ऑप्शन नहीं होगा, ये भी ऑप्शन नहीं होगा, ये आंसर होगा। तो एट्थ का आंसर क्या होगा, ए, नहीं समथिंग समथिंग फोर फाइव नाइन थ्री हमारा था, ये फोर फाइव थ्री सिक्स है, तो कैलोरीज में है ये, इसका आंसर हमारा आंसर एट्थ का ए आंसर होगा। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की। देखिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था एक क्वेश्चन कि फॉर्मूला बेसिस पर डायरेक्ट आपको क्वेश्चन आ जाते हैं। तो जो नाइन्थ का होगा तो आप लोग लगा लीजिएगा, आप लोग कुछ फॉर्मूला को याद कर लीजिएगा। तो जो A cube plus B cube, A cube plus B cube है, इसका मैं फॉर्मूला यहाँ पर लिख देता हूँ आपको फ्रेश पेज में, ताकि आप लोगों को हमेशा के लिए याद हो जाए, ठीक है ना। चलिए A cube plus B cube, A cube plus B cube जो इक्वल टू क्या होगा, A plus B, A plus B, okay, A plus B, A square minus A B plus B square, ठीक है ना। ये हो गया। एक सिम, एक सिमिलर एक और होता है A cube minus B cube का, ये मैं बता देता हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन भी आया है, हो सकता है अगली बार ये क्वेश्चन आ जाए। तो क्या होगा, A minus B, A minus B, okay, A square plus A B plus B square, okay. तो ये दो फॉर्मूले हमारे हो गए। तो ये दोनों फॉर्मूला आप नोट कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आन-, आगे आने वाले एग्जाम के लिए और किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए। देखिए ये जो सेट लगा रहे हैं ना, ये किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम, एग्जाम के लिए भी बहुत ही बेनिफिट है। बस आप मेरे साथ बने रहिए, मेरे वीडियो को पूरा देखिए, अंत तक देखिए, ठीक है। और लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए, सब्सक्राइब तो करना मत ही भूलिए, क्योंकि मुझे लाइव क्लासेस लेनी है और आप लोग से मुझे सब्सक्राइब चाहिए, आप लोग हैं तभी हम हैं, ठीक है। अब आप लोग सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो कैसे काम चलेगा। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ के बारे में। The ratio between ultimate stress to working stress is called.
यानी कि क्या है, द रेशियो बिटवीन, जो रेशियो है किसका किसका रेशियो है, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन, ये मैकेनिकल इंजीनियरिंग क्वेश्चन है। The ratio between ultimate stress to the working stress. अब बात करते हैं ultimate stress to the working stress. चलिए फ्रेश पेज पर आते हैं तुरंत हम लोग क्या बात करते हैं, रेशियो है किसका है, ultimate, ultimate, ultimate stress, ultimate stress upon, writing गंदी बनती मेरी, ultimate stress upon working stress, ठीक है। पहले तो हम बात करते हैं स्ट्रेस होता क्या है। मैंने स्ट्रेन बताया था, अब बताता हूँ मैं स्ट्रेस होता क्या है। जो स्ट्रेस होता है फोर्स यानी लोड अपॉन एरिया, क्या होता है, लोड अपॉन एरिया, क्या होता है, लोड अपॉन एरिया, ठीक है ना। तो जितना भी लोड लग रहा होगा किसी बॉडी पर, ठीक है ना, बॉडी पर लग रहा होगा वो किस एरिया में लग रहा होगा, ये हमारा क्या कहलाता है, स्ट्रेस कहलाता है। तो load per unit area, load per unit area क्या कहलाता है, हमारा स्ट्रेस कहलाता है। बट ये जो हमारा पूछा गया क्वेश्चन वो क्या है, ultimate stress upon working stress. Ultimate stress क्या होता है, मैक्सिमम जो किसी पर लोड लग सकता है, जो मैक्सिमम वैल्यू ऑफ स्ट्रेस होती है that a material can resist, यानी कि जो मटेरियल है वो मैक्सिमम लोड को क्या करे, वो रजिस्ट कर ले, यानी मैक्सिमम वैल्यू ऑफ स्ट्रेस, यानी कि स्ट्रेस की वो वैल्यू जो बहुत ही ज़्यादा है और मटेरियल क्या कर ले, उसको रजिस्ट कर ले, ठीक है ना। और वर्किंग स्ट्रेस क्या होगा, जो हम लोग क्या उस पर काम कर रहे होंगे, जो स्ट्रेस उस पर लग रहा होगा। तो ये वैसे क्या कहलाता है, फैक्टर ऑफ सेफ्टी। क्या कहलाता है, फैक्टर ऑफ सेफ्टी। तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी क्या होता है, it is ratio of ultimate stress upon working stress, ठीक है ना। तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी हर एक चीज़ के लिए होती है। जैसे हम लोग घर बनाते हैं उसकी भी एक फैक्टर ऑफ सेफ्टी है, कोई मशीन का पार्ट बनाते हैं उसकी भी फैक्टर ऑफ सेफ्टी है, ठीक है ना। तो हर एक चीज़ की फैक्टर ऑफ सेफ्टी हम लोग लेके चलते हैं कि ये, ये, ये जैसे हम लोग चेयर है, जैसे हम लोग चेयर में बैठते हैं तो उसको हमें पता है कि पाँच लोग बैठ सकते हैं। जैसे कोई जो बेंच होती है, जो कॉलेज की बेंच होती है, उसमें कितने लोग बैठते हैं, तीन लोग, चार लोग, पर वो हम लोग जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी बनाते हैं तो ये बना लेते हैं कि पाँच लोग तक लोग बैठ सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा लिफ्ट, लिफ्ट में क्या होता है कि एक केजी लिखा होता है कि सेवन एट्टी फाइव के जी से ज़्यादा नहीं हो सकता है, यानी हमने फैक्टर ऑफ सेफ्टी क्या बना रखी है, सेवन एट्टी फाइव, उससे ज़्यादा होगी तो क्या हो जाएगा, वो आपको एक अलार्म बजा देगा, ठीक है ना। तो ये फैक्टर ऑफ सेफ्टी होता है कि ultimate stress upon working stress, okay. हर एक चीज़ की फैक्टर ऑफ सेफ्टी होती है, मेरे जीवन की भी फैक्टर ऑफ सेफ्टी कि मैं इतना सहन कर सकता हूँ, अदर उसके बाद मैं सहन नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर, तो हमारा टेंथ का आंसर क्या हो जाएगा, टेंथ का हो जाएगा फैक्टर ऑफ सेफ्टी है, सी आंसर हो जाएगा। ओके, क्या आंसर हो जाएगा, सी। ओके, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ की। देखिए find the value of X and Y from the equation, यानी कि जो इक्वेशन हमारी दी गई है एक्स की और ये वाई की, अब इसमें क्या करना है, हमें इसकी वैल्यू निकालनी है, किसकी, एक्स और वाई की। अब आप क्वेश्चन को देख लीजिए और मैं आपकी वैल्यू तुरंत निकाल के दिखाता हूँ। जो इलेवंथ का हमारा क्या हो क्वेश्चन हो जो, उसकी मैं वैल्यू निकाल के दिखाता हूँ। आप लोग देख लीजिए कैसे क्या करना है, ए, कैसे आप निकाल सकते हैं, मैं आप लोग को दिखाता हूँ।
वेट, चलिए मैं फ्रेश पेज दिखाऊँ आप लोग को। चलिए ठीक है, मैं अब आप लोग को फ्रेश पेज में दिखाऊंगा क्या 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 वैल्यू कैसे हम लोग निकालेंगे, ठीक है ना। जब क्या इक्वेशन थी, एक्स माइनस, देख लेता हूँ मैं क्या थी, x minus two y equal to four, ये क्योंकि एक, एक ये क्वेश्चन है, और एक क्वेश्चन थी two x plus y equal to three. अब हम क्या करेंगे, इस प्रकार से ऐसी क्वेश्चन होती है तो हम लोग क्या करते हैं, एक इक्वेशन को बराबर बना लेते हैं किसी भी एक्स या वाई कंपोनेंट के। तो हम लोग क्या करेंगे, ये दूसरी क्वेश्चन, पहली क्वेश्चन में क्या करेंगे, मल्टीप्लाई टू कर देंगे। क्या कर देंगे, टू कर देंगे। तो क्या होगा, two x minus four y equal to eight. जो पहली क्वेश्चन उसको ऐसे ही रखे रहने देंगे, two x plus y equal to three. अब इसको क्या कर देंगे, घटा देंगे, तो क्या होगा, ये माइनस साइन हो जाएगा, ये माइनस हो गया, ये माइनस हो जाएगा, ठीक है ना। तो माइनस माइनस कैंसिल हो गया, ये माइनस माइनस जुड़ जाएंगे तो क्या हो जाएगा, फाइव वाई हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये कितनी वैल्यू हो जाएगी, फाइव हो जाएगी, ये माइनस की है। तो वाई की वैल्यू कितनी होगी बच्चों, वाई की वैल्यू हो गई माइनस वन, ठीक है ना। जब वाई की वैल्यू माइनस वन हो गई, अब ये वाई की वैल्यू माइनस वन हो गई, ये किसी इसी किसी भी एक इक्वेशन में रख देंगे। अब देखिए वाई की वैल्यू जैसे माइनस वन रखेंगे तो क्या हो जाएगा, two x minus one equal to three, ये माइनस वन उधर चला जाएगा तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका फोर, तो फिर क्या हो जाएगा टू, एक्स की वैल्यू टू, यानी कि two comma minus one answer आएगा। Okay, two comma minus one. चलिए अब देखते हैं क्या हमारा आंसर था। चलिए इलेवंथ का हमारा आंसर क्या होगा, टू कॉमा माइनस वन क्या होगा इलेवंथ का, ए। ओके वेरी गुड। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की। हमारा ये फॉर्मूला लिखा हुआ है, ध्यान से देखेंगे तो एक ट्रिग्नोमेट्री का एक फॉर्मूला है ये। ये क्या लिखा हुआ है, साइन स्क्वायर थीटा। क्या लिखा हुआ है, sine square theta plus cos square theta. तो क्या वैल्यू हो जाएगी, वन। ओके, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, वन। ट्वेल्थ, ट्वेल्थ का राइट आंसर बच्चों क्या होगा, वन। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। देखिए कुछ क्वेश्चन तो मैं छोड़ूंगा जरूर आप लोगों के लिए, कुछ क्वेश्चन आप लोगों को लगाने पड़ेंगे, वो तो मैं छोड़ सक, वो नहीं मैं लगाने, लगाने वाला हूँ, तो वो क्वेश्चन आपको लगाने पड़ेंगे। मैं, मैं कुछ अच्छे क्वेश्चन छोड़ूंगा मैं। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। What is the value of x by three plus y by nine z by two equal to x equal to six y equal to minus eighteen z equal to two. यानी कि एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू, जेड की वैल्यू क्या करेंगे, पुट करेंगे, पुट करेंगे, इनकी वैल्यू पुट करेंगे इस इक्वेशन पर, तो जो वैल्यू निकल के आएगी आप लोगों को यदि सॉल्व करना है तो सॉल्व कर लीजिए, अदरवाइज मैं सॉल्व करा देता हूँ, तो ठीक है ना, तो हम मैं सॉल्व करा देता हूँ आप लोगों को, ठीक है ना। तो मैं फ्रेश पेज में जाऊँ, चलिए ठीक है, मैं फ्रेश फ्रेश पेज पर जाके आप पहले क्वेश्चन को नोट कर लीजिए पॉज करके, फिर मैं फ्रेश पेज पर जा रहा हूँ। चलिए मैं फ्रेश पेज पर जाता हूँ, अब मैं फ्रेश पेज पर, ठीक है। क्या था उसमें, x by three okay plus y by nine plus Z by two. तो एक्स की वैल्यू कितनी रखनी है, सिक्स, वाई की वैल्यू कितनी रखनी है, माइनस एटीन, और जेड की वैल्यू कितनी रखनी है, टू। अब ये वैल्यू जब उस पर रखेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए सिक्स रखेंगे एक्स पर तो क्या हो जाएगा, टू, जब एटीन रखेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, माइनस टू, ओके, जब प्लस टू रखेंगे यहाँ पर, जेड में टू रखेंगे तो क्या हो जाएगा, वन, यानी कि ये जो कैंसिल हो क्या आंसर क्या होगा, वन। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, वन। तो यहाँ थर्टीन का जो आंसर होगा वो क्या होगा बच्चों, वन। थर्टीन का आंसर क्या होगा बच्चों, वन। ओके, ये वन आंसर हो गया। अब बात करते हैं फोर्टीन, फोर्टीन की। A steel rod of four M M diameter is subjected to the load of two hundred K G, find the, find the stress. देखिए स्ट्रेस का मैंने कराया था लोड अपॉन एरिया, तो आपको पता है कि जो डायमीटर होगा रॉड का, जो डायमीटर फोर एम एम दिया गया है, तो हम लोग क्या निकालते हैं, आप लोग आपको पता होगा कैसे निकालेंगे, पाई आर स्क्वायर आपका हो जाएगा एरिया, क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर एरिया। देखिए मैं इसको बता दे रहा हूँ सिंपली फ्रेश पेज पर जाकर आप पहले क्वेश्चन को नोट कर लीजिए क्या लिखा हुआ है, a steel rod of four M M diameter is subjected to the load of two hundred K G, यानी कि क्या है, एक स्टील रॉड होगी उस पर लोड लगा हुआ कितना, टू हंड्रेड के जी का, तो हमें स्ट्रेस बताना है, तो स्ट्रेस क्या होगा अब हम देखते हैं, ठीक है ना। तो कैसे निकालना होगा हमको, हम सिंपली बता देते हैं, आप लोग उसका आंसर निकाल लीजिएगा। Sigma equal to load upon area, क्या है, लोड अपॉन एरिया, क्या है, लोड अपॉन एरिया। अब आपको पता है एरिया इक्वल टू क्या हो जाएगा, एरिया इक्वल टू क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर या क्या हो जाएगा, pi by four D square, ठीक है ना। डी की वैल्यू दी गई है यानी डायमीटर दिया गया है, आप एरिया यहाँ से निकाल लेंगे, पाई की वैल्यू कितनी होती है, थ्री पॉइंट वन फोर होती है, वैल्यू रख देंगे और लोड आपको कितना दिया है, टू हंड्रेड के जी दिया गया है, ठीक है ना। अब यहाँ पर एरिया जो भी वैल्यू होगी रख देंगे, आपको स्ट्रेस की वैल्यू निकल आएगी। तो इसका आंसर आप लोग निकाल लीजिएगा। वैसे जो मुझे लगता है इसका आंसर क्या होने वाला है मैं बता देता हूँ आपको। क्वेश्चन नंबर हम बात कर रहे थे, क्वेश्चन नंबर बात कर रहे हैं फोर्टीन की, तो उसका जो राइट आंसर होगा ये ए, ए समथिंग ए ऐसा कुछ आएगा, वन फिफ्टी नाइन पॉइंट करके आएगा, ठीक है ना, क्योंकि इसमें ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है, इसका आंसर ऐसा आएगा, पहले बता दे रहा, ठीक है। आप लोग दिक्कत में कंफ्यूज मत होइएगा कि सर ने बताया नहीं, ठीक है ना। तो इसका आंसर वन फिफ्टी नाइन पॉइंट करके आएगा, इसमें ऑप्शन में नहीं है, कहीं ना कहीं गलती कुछ ना कुछ हुई है। यदि और कुछ आता है तो आप मुझे बता दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। कोई I am not a perfect person, मैं ट्राई करता हूँ चीज़ों को समझाने के लिए, मुझसे भी गलतियाँ हो सकती हैं, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर। Okay, when a metal cup filled with hot coffee which is placed on a metal plate lose heat, this heat is lost by। मान लीजिए कोई एक कप है, ठीक है ना, एक कप है, अब कप में क्या है, हॉट कॉफ़ी है, ठीक है ना, तो उसमें तो रेडिएशन से तो उसमें हीट ट्रांसफर होने वाला ही है, ठीक है ना। अब क्या होगा, जो कप की बॉडी होगी उससे अब कन्वेक्शन होगा, ठीक है ना, और जो बॉडी होगी उसमें कंडक्शन होगा। तो मेरे अकॉर्डिंग इसका जो राइट आंसर होगा कंडक्शन, कन्वेक्शन एंड रेडिएशन।
ये तीनों प्रकार के होंगे और इवेपोरेशन भी हो रहा होगा, ठीक है, क्योंकि वो, वो वॉश बन के जा रहा होगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से 15 का मेरे अकॉर्डिंग डी आंसर, आपको जो बेटर लगता है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ओके, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की। Calculate the area of the parallelogram whose base is 10 and height is 5 centimetre, ठीक है ना। तो आप बता दें पैरेललोग्राम किस प्रकार से होता है, इस प्रकार से बना होता है। तो ये बेस आपका क्या हो जाएगा, आपका हो जाएगा बेस इज 10 और जो हाइट होगी आपकी वो क्या हो जाएगी 5। अब आप इससे मल्टीप्लाई कर लीजिए फाइव इंटू टेन का, तो क्या आंसर निकल आएगा, फाइव इंटू टेन का मल्टीप्लाई कर लीजिए फिफ्टी आंसर निकल आएगा। तो सिक्सटीन का आंसर होगा बी, फिफ्टीन सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके, अब बात करते हैं क्वेश्चन सेवनटीन की। Find the area of a equilateral triangle whose side is eight centimetre square, sorry eight centimetre, यानी कि जो इक्विलेटरल ट्रायंगल है उसके साइड क्या दी गई है एट सेंटीमीटर, यानी कि ए की वैल्यू क्या दी गई है, ए की वैल्यू दी गई है आपको एट सेंटीमीटर, ठीक है ना। तो इसका मैं फॉर्मूला आपको बता देता हूँ, ठीक है, क्या होता है फॉर्मूला आप नोट कर लीजिएगा कि A equal to under root three upon four A square. तो ए की वैल्यू दी गई कितनी गई है एट, कितनी गई है एट, ठीक है ना। तो इसका जो राइट आंसर आएगा twenty seven point seven one two, ठीक है ना। तो 17 का जो राइट आंसर क्या आ जाएगा twenty seven point seven two, आप निकाल लीजिएगा, आपके पास कैलकुलेटर होगा, आप आपके पास टाइम है, क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है, क्योंकि वीडियोस थोड़ी लंबी होने वाली है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की। The energy consumed in a kilowatt second of 3 kilowatt electric boiler which heats 60 litres of the water from 20 centigrade to 85 centigrade in a 10 minute, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का क्वेश्चन का आंसर मैं नहीं बताने वाला हूँ, इस क्वेश्चन को आपको सॉर्ट आउट करना होगा, सॉल्व करना होगा। मैं एक बार फिर से पढ़ देता हूँ। The energy consumed in a kilowatt, जो एनर्जी कंज्यूम होगी किलोवाट में एनर्जी कंज्यूम होगी second of 3 kilowatt of electric boiler, ठीक है ना। यानी कि energy consumed in kilowatt second of 3 kilowatt electric boiler which heat 60 litre, यानी कि 60 लीटर वाटर को क्या गर्म कर रहा है, और वो जो गर्म कर रहा है तो उसका जो टेम्परेचर कहाँ से कहाँ राइज हो रहा है 20 टू 85, कितने मिनट में, 10 मिनट में। यानी कि 60 लीटर वाटर को 20 डिग्री सेंटीग्रेड से 85 सेंटीग्रेड के बीच में क्या कर रहे हैं, टेम्परेचर को राइज कर रहे हैं 10 मिनट में, ठीक है ना। और जो इलेक्ट्रिक बॉयलर कितनी खपत ले रहा है, कितना कंज्यूम कर रहा है, three three kilo watt electric boiler, जो, जो, जो इलेक्ट्रिक बॉयलर है वो 3 किलो वाट का है, ठीक है ना। तो कितनी एनर्जी कंज्यूम होगी ये हमको बताना है। तो ये अब आपको हम आप हमको आंसर देके बताएंगे, आप सॉल्व करेंगे, नहीं आएगा तो मैं ज़रूर बताऊंगा। तो 18 जो क्वेश्चन नंबर है वो आपको सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है ना। और अदर मैंने जो क्वेश्चन है वो मैंने आपको आंसर बता दिए हैं, उनको कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की। If the two side of the right angle triangle are 3 centimetre and 4 centimetre, तो what is the value of third. आपको पता है कि 3 और 4 नेक्स्ट कौन सी 5 ही होती है, तो क्या इसका आंसर क्या होगा 19 का सी 5 सेंटीमीटर। ओके, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की। Volume of the cylinder is equal to, जो वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर होता है वो किसके बराबर होता है। अब देखिए जो 20 का जो क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि इस जब सिलेंडर की बात करते हैं तो मैं आपको फॉर्मूला मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है ना। यहाँ पर फ्रेश पेज पर मैं आपको फॉर्मूला बता दे रहा हूँ। जो सिलेंडर की बात कर रहे हैं हम लोग, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, वॉल्यूम होगा पाई आर स्क्वायर एच। ओके, ये हो गया आपको वॉल्यूम। यदि बात करते हैं यदि एरिया की, बात करते हैं एरिया की, तो एरिया का फॉर्मूला क्या होगा, two pi R H, okay, plus two pi R square, ठीक है ना। तो ये जो फॉर्मूला है, आर फॉर क्या होगा रेडियस, आर फॉर हमारा क्या होगा रेडियस, ओके, और एच हमारा, एच क्या होगा हमारी हाइट होगी, क्या होगी हाइट, ओके। तो ये हमारा फॉर्मूला, दोनों फॉर्मूला है कि किसी को इससे क्वेश्चन कभी भी पूछा जा सकता है, क्योंकि ये पेपर बहुत ही अच्छा सेट है। और मेरे साथ देखिए आप लोग बने हुए हैं, आप लोग क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, तो मैं चाहता हूँ अंत तक आप इस वीडियो को देखिए, बहुत कुछ सीखने वाले हैं आप लोग इस वीडियो में। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 के बारे में बात कर रहे थे हम लोग, 20 बात कर रहे थे, तो इसका आंसर क्या होगा पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या होगा ए। चलिए देखिए मैं चाहता हूं कि एक क्वेश्चन से आप दो क्वेश्चन को भी आप लगाना सीखें, ठीक है। ये नहीं कि हम जो क्वेश्चन लगा रहे हैं बस उसी को पर्टिकुलर बेस बना लें, नहीं, एक से दो भी क्वेश्चन में सीखने चाहिए, ठीक है ना। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की। 3 identical resistor of the connected in a series, यानी जो रेजिस्टेंस होंगे वो क्या हो कनेक्टेड इन ए सीरीज, यानी कि जैसे आप देखते होंगे कि एक ये रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, ये रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, ये रेजिस्टेंस कनेक्टेड, ठीक है ना। तो क्या होगा टू द बैटरी, बैटरी से कनेक्टेड है। If the current of the 12 ampere, यानी क्या है करंट क्या है 12 एम्पियर बह रही है फ्रॉम द बैटरी, तो how much current flow through any one of this resistor, तो क्या हो जाएगा 4, 4, ठीक है ना, 4, यानी कि क्या हो जाएगा इसका आंसर, राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका 4। ओके, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की। देखिए फिर से क्वेश्चन आ गया फॉर्मूला बेस पर, ठीक है ना। तो मैं तो अपनी ये नहीं बताने वाला हूँ क्योंकि आप फॉर्मूला रखेंगे और आप उसका आंसर पा लेंगे, यानी कि आप हम ट्रिक बता दें करना क्या है, A cube plus B cube का फॉर्मूला आप लोग लिख लीजिएगा और उसका जो फॉर्मूला लिख लें लिखेंगे तो ए प्लस बी की वैल्यू भी उसमें पुट कर देंगे, तो हमें क्या फाइंड आउट निकालना है, ए, ए और बी की वैल्यू निकालनी है, ठीक है ना। तो जो फॉर्मूला का एक गेम है, फॉर्मूला पर आप वैल्यू रखेंगे आपको राइट आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की। अब बताना है इसमें which one of the following statement is mathematically correct, कौन सा जो मैथमेटिकली करेक्ट है, ऐसा कौन सा स्टेटमेंट है जो कि करेक्ट है। देखिए हम सिंपल देख लेते हैं, प्लस प्लस क्या होगा, प्लस होना चाहिए, प्लस माइनस क्या है, माइनस होना चाहिए, तो ये भी गलत है, यहाँ माइनस होना चाहिए, यहाँ प्लस होना चाहिए, ये तो रॉन्ग ही हो गया, ये भी रॉन्ग हो गया। माइनस माइनस प्लस होना चाहिए, ये भी रॉन्ग हो गया। माइनस प्लस माइनस, ये सही हो गया। तो यानी कि which of the following statement is mathematically correct, तो डी आंसर हमारा क्या होगा करेक्ट। 23 का आंसर क्या होगा डी। ओके, हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की। What is the name of the quadrilateral whose opposite side of the parallel and equal and the angles are not at a right angles, ठीक है ना। तो उसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, अदर साइड क्या होती है आपकी, इक्वल होती हैं, तो क्या हो जाएगा पैरेललोग्राम हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की। An example of the converter of electrical energy to the convert to, बता रहे हैं कि जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को कन्वर्ट करना किसमें, मैकेनिकल एनर्जी में। इलेक्ट्रिकल एनर्जी, देखिए इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, एनर्जी को किसमें कन्वर्ट करना आपको, मैकेनिकल में। आपको पता है मोटर ही वो काम कर सकता है, मोटर ही वो काम कर सकती है कि आपको इलेक्ट्रिकल टू मैकेनिकल में कन्वर्ट करके दे सकती है। तो ये हमारे 25 क्वेश्चन थे। आप मेरे वीडियोस को देखा, बहुत बहुत धन्यवाद इस बात का। और मेरे जो पुराने सेट हैं आज जिन्होंने बच्चों ने नहीं देखे हैं वो उन, उन सेट को जाके देख लें। और सब्सक्राइब करना कतई मत भूलें, वो ज़रूर सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं लाइव क्लासेस लेने वाला हूँ। कुछ सब्सक्राइबर की कमी है और मैं जब लाइव क्लासेस लूँगा तो बहुत अच्छे क्वेश्चन कराऊँगा और आप लोगों को लाइव आपको डेमो भी दूंगा। ONLINE EXAM होने वाला, आप लोगों को जैसे पता होगा डीजीटी जो नया रूल्स लाने वाली है कि ONLINE EXAM होगा, तो ऑनलाइन पर्पज़ से ही मैं आप लोगों का टेस्ट भी कराऊंगा। और मेरे जो वीडियो के एंड में आप देखेंगे कि राइट और लेफ्ट पर स्क्रीन पर एक कुछ लिंक आ रही होंगी। आप यदि वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप एक employability skills की मैं सीरीज डाल रहा हूं, यदि आप चाहते हैं उसको क्लिक करना तो आप क्लिक करके उन वीडियोस को देख सकते हैं। और जो लेफ्ट साइड में भी एक वीडियोस आ रही होगी वो हमारे employability skills की हैं और राइट साइड में हमारे क्या हैं, हमारे workshopcalculation की हमारी सीरीज़ है। आप उनको क्लिक करिए, आप उनको देख सकते हैं। ओके, और मेरे साथ बने रहिए। थैंक यू सो मच, आप मेरे इतना प्यार बना के रखा हुआ है। और फिर मैं नेक्स्ट वीडियो कल फिर लेके आऊँगा इसी प्रकार से। मेरे साथ बने रहिए और लोगों को शेयर करिए। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।